हाँ भाई बच्चों देखो, आज हम ये क्वेश्चन पढ़ते हैं। आपके पेपर में Computer Science का पेपर हो, इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस का पेपर हो, तो उसमें जो है बोर्ड एग्जाम में, प्री बोर्ड में 33 नंबर वाला जो क्वेश्चन आना है, यही क्वेश्चन आना है। ये समझो आपको 5 नंबर जो है दिए गए हैं कि आप भाई एग्जाम में अच्छे नंबर आपके मार्किंग हो जाए, 5 नंबर फ्री के समझो। इस तरह का क्वेश्चन आएगा, कैसा भी क्वेश्चन हो, कुछ भी लैंग्वेज टर्म बदल जाएंगी, आंसर सबके एक जैसे ही होंगे। ठीक है, क्या करना है इस क्वेश्चन में, कैसे करना वो समझते हैं। इसमें लिखा हुआ है कि फन मीडिया सर्विस लिमिटेड, ये सैंपल पेपर है सीबीएसई का, उसका क्वेश्चन करवा रहा हूं मैं। Is an event planning organisation, एक इवेंट प्लानिंग ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी का नाम दे रखा, कुछ भी कंपनी का नाम दे दो उससे कुछ नहीं हो रहा। It is planning to set up its India campus in Mumbai, Mumbai में इसका एक कैंपस uh, बनने वाला है, with head office in Delhi, head office Delhi में होना है। तो मुंबई कैंपस में 4 ब्लॉक बना रहा है, ये 4 ब्लॉक या बिल्डिंग। पहला ब्लॉक का नाम एडमिन, दूसरे का डेकोरेटर, तीसरे का फूड, चौथे का मीडिया है। तो आपको कंपनी ने अपना नेटवर्क एक्सपर्ट बनाया है, आपको <clears throat> बेस्ट नेटवर्क रिलेटेड सॉल्यूशन देने कुछ क्वेश्चंस के। ठीक है, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं इनके, उनके सॉल्यूशन आपको देने हैं। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहले इसने लेआउट दिया हुआ है कुछ, इसको समझते हैं कि मुंबई <clears throat> ऑफिस है, इसमें मुंबई ऑफिस में इसने जैसे बताया कि मुंबई ऑफिस में इसको एक एडमिन, एक जो ब्लॉक बनाना फूड का, एक मीडिया का, एक डेकोरेटर का, और ये हेड ऑफिस है इसका, ये दिल्ली में है। तो अब इसको ध्यान में रखते हुए आपको कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने। 5 नंबर का क्वेश्चन होने वाला है, ठीक है, या 4 नंबर का क्वेश्चन होगा तो 4 ऑप्शन होंगे, 5 नंबर का होगा तो 5 होंगे। इसमें 5 नंबर का क्वेश्चन ये आता है। वैसे 33 नंबर का क्वेश्चन 5 नंबर का आता है, तो 5 नंबर का क्वेश्चन है। आपको पहला क्वेश्चन <clears throat> क्या क्या करना, सबसे पहले बस क्वेश्चन को पढ़ लो, इंस्ट्रक्शन ये सही अच्छे, जिसने क्वेश्चन पढ़ लिया आंसर भी दे दिया, आंसर कुछ नहीं, ठीक है। ये हमारे पास उसने अपना लेआउट बता दिया है किस तरह का है। यहाँ पे इन्होंने डिस्टेंस दी है कि एडमिन से डेकोरेटर में 90 मीटर की डिस्टेंस है, एडमिन से मीडिया में इतने की, इससे इतने में, सब जो भी हमारे पास यहाँ पर ब्लॉक हैं या ऑफिसेज हैं उनके बीच की डिस्टेंस दे दी, और कितनी, किस बिल्डिंग में किस ब्लॉक में कितने कंप्यूटर रखे वो दे दिए। तो ये हमारे पास 2 टेबल है यहाँ पे, एक ये फिगर है, इनको देख के हमें आंसर करने होते हैं। पहला क्वेश्चन है suggest most appropriate location of the server.
देखो <clears throat> कोई सा भी क्वेश्चन कैसी भी टर्म बदल के आ जाए, ये क्वेश्चन जरूर आना है पेपर में। क्या क्वेश्चन आना है, ये वाला एक क्वेश्चन जरूर होगा कि आप ये बताओ कि सर्वर कौन से ब्लॉक में रखा जाए या कौन सी बिल्डिंग में लगाना है सर्वर, ठीक है, मुंबई कैंपस के। तो अपने आंसर का जस्टिफाई भी करना एक नंबर का क्वेश्चन है। तो ये जो नंबर ऑफ कंप्यूटर वाली टेबल है, इस टेबल को देखो, इसमें जिसमें भी सबसे ज्यादा कंप्यूटर है, ठीक है, एडमिन वाले ब्लॉक में है सबसे ज्यादा, तो एडमिन में ही सर्वर लगेगा। जिस भी बिल्डिंग में, जिस भी ब्लॉक के अंदर सबसे ज्यादा कंप्यूटर होते हैं वहीं पर सर्वर लगता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, एडमिन ब्लॉक। और क्यों होगा, आंसर को जस्टिफाई करना, क्योंकि इसमें सबसे ज्यादा कंप्यूटर है इसलिए होगा। दूसरा है draw the cable layout to efficiently connect the various building within the Mumbai campus. तो मुंबई कैंपस में आपको लेआउट बनाना है, ठीक है, केबल लेआउट ड्रॉ करना कि ये जो अलग-अलग बिल्डिंग है मुंबई के अंदर, ये चारों ये किस तरह से कनेक्ट होंगी। तो इसके लिए जो हमारे पास स्टार टोपोलॉजी का आप यूज करना। एडमिन ब्लॉक में क्या बताया आपको कि एडमिन ब्लॉक में सर्वर बनेगा, तो जो एडमिन ब्लॉक है उस एडमिन ब्लॉक से बाकी को कनेक्ट कर दो, फूड को भी, मीडिया को भी और डेकोरेटर को भी, ये कनेक्ट कर दिया, ये आपका आंसर हो गया है, ठीक है, सेकंड वाले क्वेश्चन का। बस डायरेक्ट जाते ही ऐसे ही क्वेश्चन पे आंसर करने, कुछ भी दिया हो दो क्वेश्चन यही आएँगे आपके पेपर में जाते ही। एक तो सब सर्वर किसमें बनाएँगे, जिसमें सबसे ज्यादा कंप्यूटर वो सर्वर, दूसरा लेआउट बनाना, तो जो सर्वर वाला बन गया उसको बाकी से कनेक्ट कर दो, स्टार टोपोलॉजी बनानी है। तीसरा क्वेश्चन होगा which hardware device would you suggest to connect all the computer within each building. जब ईच बिल्डिंग आए यानी हर बिल्डिंग के अंदर कौन सी डिवाइस यूज करनी है, तो उस केस में <clears throat> ये क्वेश्चन आएँगे, बिल्कुल सेम यही क्वेश्चन आएँगे आपके पेपर में इसी तरह के, ठीक है, बोर्ड के पेपर में भी, प्री बोर्ड के में भी, तो स्विच आंसर कर देना है बस इसका, ठीक है। तो जब भी किसी भी बिल्डिंग के कंप्यूटर को कनेक्ट करना होता है, अगर एक बिल्डिंग में आपके पास दो चार दस, ठीक है, कंप्यूटर हैं, ज्यादा कंप्यूटर आ रहे, तो उनको कनेक्ट करते हैं हम स्विच से, बस डायरेक्ट स्विच लिख दो आंसर, ठीक है। इसके बाद हमारे पास फोर्थ क्वेश्चन है कि which of the following will you will you suggest to establish online face to face communication, यानी वीडियो कॉल करनी है। फेस टू फेस कम्युनिकेशन क्या हो, वीडियो कॉल। भाई जो मुंबई ऑफिस में बैठे कुछ बंदे हैं उनको दिल्ली ऑफिस के बंदों से वीडियो कॉल करनी, तो वीडियो कॉल किससे करेंगे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से करेंगे बस। इसके लिए एक प्रोटोकॉल यूज होता है, अगर प्रोटोकॉल पूछा जाए तो लिख देना वी ओ I P, ठीक है, voice over internet protocol use होता है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने के लिए।
अब अगले वाला क्वेश्चन ये पूछा है इसके अंदर कि भाई आपको कनेक्ट करना है यहाँ पे किस तरह का नेटवर्क, व्हाट टाइप नेटवर्क का टाइप पूछा है कि what type of network, network के टाइप होते हैं पैन, लैन, मैन और वैन। तो कौन सा लगेगा? अगर एक ही बिल्डिंग के अंदर हो रहे हैं तो हम लैन करते हैं, ठीक है, यानी एक बिल्डिंग में या हमारे पास लोकल एरिया में हो 500 मीटर के अंदर तो लैन यूज करेंगे। अगर काफी दूर हो रहे हैं किलोमीटर में कई अलग-अलग, अ, शहर के बीच में करने तो वैन, ब्लूटूथ से कनेक्ट कर रहे हैं तो पैन करेंगे पर्सनल एरिया, एक ही सिटी के अंदर कर रहे हैं तो मैन करेंगे। तो ये कह रहा मुंबई कैंपस को कनेक्ट करना आपको दिल्ली कैंपस से, तो अलग-अलग सिटी होगी, मुंबई और दिल्ली काफी दूर दूर है तो वैन का यूज कर दो इसमें, यहाँ पे वाइड एरिया नेटवर्क लगेगा। The computer connected in the Mumbai campus, Mumbai के अंदर ही करने, वहीं पे उसी कैंपस में, मुंबई कैंपस में जो चार बिल्डिंग उन्हीं को करना तो लैन का यूज कर लो, एक ही कैंपस में वहां पे कर रहे। 5 नंबर होगी, कोई भी क्वेश्चन आई यही, कोई, अ, 33वें में बस टर्म बदल जाएंगी, क्वेश्चन सारे यही रहेंगे। 5 नंबर ये आपके पक्के हैं, इसी तरीके से करने हैं। यही क्वेश्चन बस यहाँ पे डिजिट चेंज हो जाएंगी, कंपनी का नाम चेंज हो जाएगा, ऑफिस का नाम चेंज हो जाएगा, बाकी क्वेश्चन यही रहने हैं। जो ये 5 क्वेश्चन है बस, इसमें कभी-कभी प्रोटोकॉल पूछ लिया जाएगा, थोड़ा बहुत वो आंसर यही रहेंगे। ठीक है, तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।